दोस्तों, 5 फरवरी 2024 को लगने वाले सूर्य ग्रहण के बाद ये छह राशि वाले होंगे धन से मालामाल। इस महासूर्य ग्रहण के प्रभाव से 12 राशियों में छह राशि वालों का जीवन पूरी तरह से बदलने जा रहा है। यह छह राशि वाले 5 फरवरी के सूर्य ग्रहण के बाद मालामाल होने जा रहे हैं, जिसके बाद न केवल अब इनके जीवन में होगी धन की वर्षा, बल्कि अब इनको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। जी हां दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने। दोस्तों, 5 फरवरी 2024 को साल का और महासूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, जो सूर्य ग्रहण होता है वह चंद्र ग्रहण से 10 गुना ज्यादा असरशाली होता है। 5 फरवरी 2024 को लगने वाला सूर्य ग्रहण कोई मामूली सा सूर्य ग्रहण नहीं होगा, बल्कि यह एक महासूर्य ग्रहण होगा। इसीलिए इस सूर्य ग्रहण का बेसब्री से पूरी दुनिया के ज्योतिषी ही नहीं बल्कि वैज्ञानिक भी इंतजार रहे हैं। 5 फरवरी 2024 को लगने वाले सूर्य ग्रहण के दूसरे दिन ही इसका असर आपके नाम के पहले अक्षर और आपके ऊपर जरूर पड़ पड़ेगा, क्योंकि जब भी सूर्य ग्रहण लगता है तो उस वक्त सूर्य ग्रहण का गोचर होता है, जिसका प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष असर 12 की 12 राशियों पर पड़ता है। परंतु इस बार 12 में से ऐसी 6 खुशनसीब राशियां हैं जिनका जीवन इस सूर्य ग्रहण के बाद पूरी तरह से बदलने जा रहा है, क्योंकि जैसे ही सूर्य ग्रहण लगेगा, भगवान सूर्यदेव जी की कृपा छह वालों को इस तरह से मिलने हैं, जिसके बाद इन छह वालों के जीवन में इनको धन, सुख, वैभव, ऐश्वर्य की तो प्राप्ति होगी ही होगी। इनके जीवन में ये बहुत ही उन्नति करेंगे, बहुत ही आगे जाएंगे। इस सूर्य ग्रहण के बाद यह छह खुशनसीब राशि वाले अपने जीवन में जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में इनको सफलता प्राप्त होगी। देखिए दोस्तों, सूर्य एक अशुभ घटना होती है। जब भी सूर्य ग्रहण लगता है तो धरती से जुड़ी हुई आपदाएं और परेशानियां आती हैं, और जब भी चंद्र ग्रहण लगता है तो समुद्र में उथल पुथल होने लगती है। कई देशों में बाढ़ जैसे हालात और आपदाएं आ जाती हैं। इसीलिए हमारे शास्त्रों में लिखा हुआ है, ग्रहण के सूतक काल के दौरान आप लोगों को कुछ ऐसी गलतियां हैं जो भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। और अगर आप जाने अनजाने सूर्य ग्रहण के या सूर्य ग्रहण के सूतक काल के दौरान कुछ ऐसी गलतियां करते हैं जिसके बारे में हमारे वेद पुराणों में सख्त मनाही है, तो इससे आपके ऊपर कई तरह के दोष लग सकते हैं, जिसके बाद आपके जीवन में कई तरह की परेशानियों का आपको सामना करना पड़ सकता है। और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस बार का सूर्य ग्रहण कितने बजे शुरू होगा, कितने बजे खत्म होगा, सूर्य ग्रहण का सूतक काल कितने घंटे का होगा और सूर्य ग्रहण के दौरान वह कौन से आप छोटे-छोटे उपाय कर सकते हैं, जिन उपायों को अगर आपने सही मुहूर्त पर विधि विधान से इस बार कर लिया तो न केवल आपका भाग्य आपका साथ देना शुरू कर देगा, फिर आपके जीवन में आपको उन्नति करने से कोई नहीं रोक पाएगा।
फिर हम आपको बताएंगे कि हमारे शास्त्रों में सूर्य ग्रहण के सूतक काल के दौरान और सूर्य ग्रहण के दौरान किन कार्यों को करने की सख्त मनाही है जिसको आपको भूलकर भी नहीं करना चाहिए। फिर हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि वह कौन सी ऐसी छह भाग्यशाली राशियां हैं जिनका जीवन इस सूर्य ग्रहण के बाद पूरी तरह से बदलने जा रहा है। इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक बिना भगाए देखिएगा। और अगर आप भी चाहते हैं कि भगवान सूर्यदेव जी की कृपा सदैव आप पर और आपके परिवार पर बनी रहे, भगवान सूर्यदेव जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय सूर्यदेव जी की। देखिए दोस्तों, आपको बता दें, साल का पहला और महासूर्य ग्रहण इस बार 5 फरवरी 2024 को रात्रि अश्विन अमावस्या के साथ शुरू होगा और अश्विन अमावस्या के साथ खत्म होगा। बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने दोस्तों, इस बार का जो सूर्य ग्रहण होगा वह भारत में नहीं दिखाई देगा, परंतु इस बार का जो है वह लगने जा रहा है इस तरीके से कि ऐसा समय आया है पूरे 500 वर्षों के बाद। बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने दोस्तों, 500 वर्षों बाद एक ऐसा अद्भुत संयोग बन रहा है कि सूर्य ग्रहण का जो समय होगा वह अश्विन अमावस्या के साथ शुरू होकर के अश्विनी अमावस्या के साथ खत्म होगा। और अगर आप लोग अश्विनी अमावस्या के बारे में नहीं जानते हैं तो यह वही अमावस्या है जिस दिन माता लक्ष्मी जी धरती पर वास करने आती है और उल्लू को वाहन के रूप में लेकर के पूरी धरती का भ्रमण करती है। और अगर इस दौरान आप तंत्र शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र के बताए हुए उपाय कर लेते हैं जो आपको हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, तो ना केवल आपका भाग्य आपका साथ देना शुरू कर देगा, बल्कि माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन की वर्षा होगी और फिर आपको धन की कमी कभी भी नहीं होगी। तो दोस्तों आपको बता दें, साल का और महासूर्य ग्रहण 5 फरवरी 2024 को रात्रि आठ बजकर चौंतीस मिनट से शुरू होगा। इसका जो समापन होगा वह आधी रात को दो बजकर दो मिनट पर होगा। इसका जो सूतक काल होगा वह 12 घंटे पहले शुरू हो जाएगा। हिंदू पंचांग के अनुसार सूर्य ग्रहण का जो सूतक काल होगा वह 5 फरवरी की सुबह आठ बजकर इकतीस मिनट से शुरू हो जाएगा। दोस्तों आपको बता दें, वेद पुराणों अनुसार सूर्य ग्रहण के सूतक काल के दौरान कुछ ऐसे उपाय हैं जो अगर आप कर लेते हैं तो न केवल आपके जीवन में आपको एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा, बल्कि इन उपायों को करने के बाद आपको साक्षात माता लक्ष्मी जी का वरदान और आशीर्वाद मिल सकता है।
और suryagrahan के सूतक काल के दौरान और suryagrahan के दौरान आपको कुछ ऐसी गलतियां हैं जो भूल कर भी आपको नहीं करनी चाहिए, वरना माता लक्ष्मी जी तो आपसे रुष्ट होंगी ही होंगी। आपके जीवन में कई तरह के दोषों का आपको सामना करना पड़ सकता है और इस वीडियो में हम आपको जानकारी एक एक करके बताने जा रहे हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको यह बता देते हैं suryagrahan के सूतक काल के दौरान और suryagrahan के दौरान अब वह कौन से छोटे-छोटे से उपाय कर सकते हैं जिससे आपको माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा और आपका भाग्य उदय हो जाएगा। देखिए, सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वह एक ऐसा उपाय जिसको अगर आप कर लिए तो मान के चलिए माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन की वर्षा होगी। देखिए, हम आपको को वीडियो की शुरुआत में ही बता चुके हैं कि suryagrahan का सूतक काल 5 फरवरी को आठ बजकर इकतीस मिनट से शुरू हो जाएगा। इस दिन अगर आप 11 रोटी बना करके किसी भी गाय माता को खिला देते हैं तो आपको 33 कोटि देवी देवताओं के साथ माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा, क्योंकि गाय में 33 कोटि देवी देवताओं का वास होता ही होता है। गाय माता के गोबर में माता लक्ष्मी जी का वास होता है। तो suryagrahan के सूतक काल के बाद 11 रोटी किसी भी गाय माता को खिला दीजिएगा। दूसरा, जैसे ही suryagrahan का सूतक काल शुरू हो जाता है, आपके घर पर कोई भी भिक्षुक आता है तो उसको रुपए एक अपनी श्रद्धा अनुसार दे दीजिएगा। समझा जाता है कि suryagrahan के सूतक काल के दौरान कोई भी दान किया जाए, इससे आपके ऊपर कोई दोष होता है, वह दोष आपके ऊपर से पूरी तरह से हट जाता है। तीसरा, suryagrahan जो होगा दोस्तों वह 5 फरवरी की रात्रि को दो बजकर दो मिनट पर खत्म होगा। तो आपको बस इस बात का ध्यान रखना है कि suryagrahan के दूसरे दिन मतलब 5 फरवरी की सुबह उठने के बाद आपको पूरे घर पर पोछा लगाना है और पोछे वाले पानी में काला नमक डाल दीजिएगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे आपके घर की नकारात्मक शक्तियां का नाश हो जाएगा और आपके घर पर सकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाएगा। समझा गया है हमारे शास्त्रों में दोस्तों कि अगर suryagrahan के दूसरे मतलब 5 फरवरी को आप लोग शिव मंदिर जाकर के शिवालय पर एक लोटा जल शिवलिंग पर चढ़ा दें तो इससे आपका भाग्य उदय हो जाता है और भगवान भोलेनाथ का आपका आशीर्वाद मिलता है। अभी तक हमने आपको वीडियो में बताया कि शास्त्रों के अनुसार suryagrahan के दौरान अब वह कौन से छोटे-छोटे से उपाय कर सकते हैं जिससे आपका भाग्य भी आपका साथ देगा और आपके जीवन की हर परेशानी खत्म हो जाएगी। अब आपको हम बताएंगे कि suryagrahan वाले दिन और suryagrahan के सूतक काल के दौरान वह कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो आपको कर भी नहीं करनी चाहिए। चलिए आपको एक एक करके सारे बातों के बारे में बताते हैं, परंतु आपसे निवेदन था, अभी तक आपने वीडियो नहीं किया है, आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए दोस्तों, suryagrahan का जो सूतक काल है वह आठ सौ इकतीस से शुरू हो जाएगा, तो आपको इस बात का ध्यान रखना होगा।
सूर्य ग्रहण के सूतक काल के बाद किसी भी मूर्ति को ना छुए, ना पूजा पाठ करें। दूसरा, जैसे ही सूर्य ग्रहण का सूतक काल आठ बजकर इकतीस मिनट से शुरू होता है, इस दौरान किसी वृक्ष उसको मत छुओ या गाना किसी पत्ती को, तो इससे समझा जाता है कि आपके जीवन में दुखा सकता है। तीसरा, सूर्य ग्रहण के सूतक काल के बाद आपको इस बात का विशेष करके ध्यान रखना होगा कि आप अपने और जीवन के साथी के साथ कोई भी शारीरिक संबंध न बनाएं और आपके घर की जो महिलाएं हैं, कन्याएं हैं, उनको इस बात का विशेष करके ध्यान रखना होगा सूर्य ग्रहण के सूतक काल के बाद वह तेल का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें और इस्तेमाल ना करें। बस इन चीजों का आप लोगों को ध्यान रखना है और इन चीजों को अगर आप ध्यान रखते हैं तो मान के चलिए इस सूर्य ग्रहण का असर आपको कोई भी देखने को नहीं मिलेगा, आपको किसी भी तरह के दोष का सामना नहीं करना पड़ेगा। अब वह कौन सी ऐसी भाग्यशाली राशियां हैं जिनका जीवन इस सूर्य ग्रहण के बाद पूरी तरह से बदलने जा रहा है, चलिए आपको एक एक करके बताते हैं। देखिए, सबसे पहली राशि है कन्या राशि। कन्या राशि वालों के बारे में बताया जा रहा है कि आपके जीवन में बड़े धन सहयोग बन रहे हैं, विदेशी यात्रा पर जाने के भी योग्य बन रहे हैं, अटका हुआ पैसा वापस मिल जाएगा, आप कोर्ट कचहरी में जीत हासिल करेंगे, आपके विरोधी, आपके दुश्मन आपके सामने घुटने टेक देंगे, राजनीतिक लाभ होगा, व्यापार में भी सफलता देखने को मिलेगी, समाज में मान सम्मान में वृद्धि होगी और सूर्यदान के बाद आपको भौतिक सुखों प्राप्ति हो सकती है। चौथी खुशनसीब राशि है तुला राशि। तुला राशि वालों के बारे में बताया जा रहा है कि आपका देवगुरु बृहस्पति इस सूर्य ग्रहण के बाद सातवें भाव पर चला आएगा। कहने का मतलब यह है कि आपके जीवन में आपको अनेक तरह की सफलताएं मिल सकती हैं। न केवल आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी आपके समाज में, बल्कि आपके व्यापार के द्वारा आपको लाखों करोड़ों धन पाने के योग्य बन रहे हैं। जिस कर्ज स्कीम में आप लोग हुए चले आ रहे थे, उस कर्ज के बोझ से अब आपको मुक्ति मिल जाएगी और आपके जीवन में जो पिछले समय से आपके के जीवन साथी के साथ अनबन चल रही थी, वो अनबन भी खत्म हो जाएगी और आपके घर में बहुत ज्यादा खुशहाली आएगी। इसी तरह से अगर आप मकर राशि, तो मकर राशि वालों के बारे में बताया जा रहा है प्रॉपर्टी वाहन खरीदने के योग्य बन रहे हैं। अगर आप कोई भी नया व्यापार इस सूर्य ग्रहण के बाद शुरू करेंगे, उस व्यापार में आपको सफलता देखने मिलेगी। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वो है मेष राशि। मेष राशि वालों के बताया जा रहा है कि सूर्य ग्रहण के बाद का समय आपके लिए बहुत ही ज्यादा साबित होगा। न केवल आपका विश्वास आपके काम के प्रति बढ़ेगा, बल्कि आपके कारोबार में काफी ज्यादा वृद्धि देखने को आपको मिलेगी। आपके के जीवन साथी के माध्यम से भरे धन सहयोग बन रहे हैं। जिस नौकरी की आप तैयारी कर करके थक चुके थे, आपकी नौकरी लग जाएगी और आपके जीवन में धन आने के कई तरह के रास्ते खोल रहे हैं। दूसरी जो खुशनसीब राशि है दोस्तों, वह है सिंह राशि। सिंह राशि वालों के बारे में बताया जा रहा है, कोर्ट कचहरी में जो आपके मामले चल रहे थे उसमें आपको जीत हासिल हो जाएगी। धन कर्म में रुचि बढ़ेगी, आपका मार्केट में अटका हुआ पैसा आपको वापस मिल जाएगा। आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करेंगे, बहुत ही आगे जाएंगे। सूर्यदेव जी के आपका राहु केतु आपका साथ देना शुरू कर देगा और आप जिस कार्य को शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। तीसरी खुशनसीब राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों को बता दें, माता लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर बन रही है। आपके ऊपर आने वाले समय नौकरी में पदोन्नति मिलेगी, व्यापार में अचानक लाभ मिलेगा और आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। सभी अधूरे आर्थिक कार्य पूरे होंगे और परिवार में शांति व आनंद का वातावरण रहेगा। आपको कोई बद खुशखबरी मिल सकती है। माता लक्ष्मी की कृपा से आपके सभी कार्य सफल होंगे। व्यवसाय में अचानक लाभ होगा और आकस्मिक धन लाभ प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं। माता लक्ष्मी की कृपा से मिथुन राशि वालों अब आपके जीवन में अपार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है, जिससे आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां आएंगी। साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो ये योजना उनकी अवश्य ही सफल होने वाली है। संतान प्राप्ति का भी सुख मिथुन राशि वालों अब आपको मिलने वाला है, जिससे घर परिवार में खुशियां ही खुशियां होंगी, कहना गलत नहीं होगा। मिथुन राशि वालों, माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब समय आपके लिए पूर्णतः पक्ष में रहने वाला है।